बिग बोस सीजन 14 की अंडिस्प्यूटेड क्वीन यानि की रुबिना दिलाइक रुबिना दिलाइक का पॉजिटिव एटिट्यूडी है जिसकी वज़े से आज उनके इतने सारे फैंस है इसी वज़े से उन्होंने बिग बोस सीजन 14 की चमचमाती हुई ट्रोफी भी जी ती और ये रुबिना का एक पॉजिटिव नेचर ही है जिसकी वज़े से 80 स्कॉर भी इस बात की तारीफे करती है वरना 80 स्कॉर ने इससे पहले इतनी तारीफे किसी भी आक्टर की ये सिंगर की नहीं करी अब दोस्तों बात करते हैं कि रुबिना का पॉजिटिव एटिट्यूड और रुबिना की हेल्थ अप्टेग सबसे पहले तो स्वागत है आपका फीफा फूज में आ गया है होस्तें दोस राहुल वोट चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें फेस्बुक टुटा इंस्टा पे मौझूद हूँ तो आप मुझे वहाँ पर फॉलो कर सकते हैं रुबिना दिलाइक ने क्या बोला रुबिना कहती है कि मैं एक महिने बाद जो है प्लाजमा डोनर बन जाओंगी और यह बहुत अच्छी बात है इस सिल्वर लाइनिंग है कि मुझे कोरोना वाए ठीक है लेकिन रुबिना की हालत कैसी है तो सुनिए अभिनव शुकला कहते हैं अभिनव शुकला पंजाब में थे जब वो काम करकर आया और वो कुछी दिन पहले वापस लोटते हैं मैंने भी अपना COVID करा लिया और मैं COVID negative हूँ अभिनव यह भी कहते हैं और अभिनव शुकला यहां पर दोस्तों रुबिना की health update कहते हैं वो कहते हैं कि I landed in Mumbai sometime back and have just reached home I will be staying here because Rubina is in isolation at her home in Shimla so there is no point me going there no one will be able to meet her right now यहां पर दोस्तों रुबिना की update देते हो कहते हैं कि मैं तो पहुंच गया था Mumbai लेकिन रुबिना जो है शिमला वाले अपने घर में home quarantine में हैं और वो यह भी कहते हैं कि अभी रुबिना से मिलने जाने का कोई भी sense नहीं बनता है अभी नव यह भी कहते हैं अभी उससे कोई मिल भी नहीं पाएगा इस पर रुबिना दिलाएक के बारे में और भी वो चीज कहते हैं कि और प्लस COVID से कैसे लड़े वो कहते हैं कि आपको जो है इस चीज को वेल इंफर्म तरीके से जो है अफकॉर्स अभी नव का IQ लेवल बहुत जादा जबता है और अभी नव अपने IQ लेवल की तरह ही बात करता है तभी तो बिग बॉस के घर में अभी नव के जैसा intelligent कोई नहीं था तो अभी नव शुकला कहते हैं कि हम सारे following measures जो है SOPs यान की standard operating procedures सब कर रहे हैं और जल्द जो है रुबिना ठीक हो जाएंगी दोस्तों मैं तो pray करता हूँ कि आप लोग भी रुबिना जल से जल ठीक हो जाएंगी सिफ रुबिना बल्कि हिंदुस्तान में जो सारे covid cases को corona को एक्दम दूर बगाना है और time पर vaccine भी लगाना है So आप अपना ख्याल रखें